दोस्तो वन प्लस पैट इंडिन मार्केट में अनौन्स हो चुका है और आज की वीडियो में उसी के बारे में बात करेंगे बताएंगे सारी डीटेल्स क्या है साथ ही साथ इसको हम लोग कंपेर भी करेंगे एपल आइपड और दूसरा एम आइपड 5 के साथ और बताएंगे कौन सा बहतर रहेगा आपके लिए इस वीडियो को स्टार्ट तो एंड जरूर देखना और वीडियो को शुरू करते हैं लेकिन उसके पहले अगर आप हमारे च दोस्तों जब बात आजाती है वन प्लस की तो सबसे पहला पॉइंट जो हमारे देमाग में स्ट्राइक होता है वो है वन प्लस के हाइंड कॉन्फिगरेशन क्योंकि वन प्लस इस चीज़ के लिए बहुत ज़्यादा पॉपुलर है फोन की कैटेगरी में उन्होंने बहुत बड़ा धमाका तो मचा ही रखा है तो अब आईए देखते हैं कि वन प्लस पैड में आपको क्या-क्या स्पेसिफिकेशन प्रवाइट किये जा रहे है तो सबसे पहली हाइलाइट होगी इस वन प्लस पैड की कि 144 हर्ट्स डिस्प्ले जो आपको कोई भी टैबलेट आपको इस समय प्रवाइड नहीं कर रहा है यहाँ पर वन प्लस लेकर आए 144 हर्ट्स डिस्प्ले दूसरा हाइलाइट होगा यहाँ पर 11.6 इंच का स्क्रीन साइज यह इतना बड़ा स्क्रीन साइज आपको और कोई भी ब्रैंड इस समय तो प्रवाइड नहीं कर रहा है फ्यूच जाती है जो कि काफी ज्यादा यूसेज में आपको हेल्प करेगी और इसी के साथी साथ 67 वाट का सूपर वूक चार्ज मतलब बैटरी भी अगर खतम होती है तो यहाँ पर आपको चार्जिंग करने में बहुत कम समय में बढ़िया चार्ज हो जाएगा तो यहाँ के आपको ज्यादा यूसेज और अगर बैटरी खतम होती है तो उसको चार्ज करने में भी ज्यादा टाइम ने लेगा है और एस्पेक रेशियो का जहां तक सवाल है तो इस वनप्लस पैड में आपको 7-5 का एस्पेक रेशियो देखने मिल जाता है और बात करें इसके लुक्स और ड यहां पे इस वनप्लस पैड में आपको 12GB का रेम और 128GB का इंटरनल सोरेज दिखने मिल जाता है और जहां तक सवाल है प्रोसेसर का तो यहां पे आपको मीडिया टेक डैमेंसिटी 9000 का प्रोसेसर दिया गया है तो यहां पे परफॉर्मेंस के मामले में आपको जरह भी टे सपोर्ट दिया गया है जिसका मतलब है कि साउंड कॉलिटी भी आपको अच्छी सुनने को मिलेगी इसी के साथी साथ अगर आपके पास कोई एक्स्टरनल डिवाइस है उसको आप ब्लूटूथ से भी कनेक कर पाऊगे तो साउंड को अगर आपको इन्हांस करना है तो आप आपको यहां पर आपको कोई भी एक साउंड बार भी कनेक कर सकते हो ब्लूटूथ द्वारा इसी के साथ ही था जब मैं बात कर रहा हो ऑग गनेक्टीविटी के तो ब्लूटूथ तो आपको देखने मिले गई फाइप पॉंट तो बहुत ही जादा अच्छा होता और यहां पे कुछ और फीचर के बारे में बात करें तो यहां पे आपको cellular data sharing का option देखने मिल जाता है अगर इसको आसान भासा में समझे तो यह एक hot spot की तरह है अगर आपके phone का जो net है अगर आप टाबलेट में चलाना चाहते हो तो इस feature के थुरू आप चला सकते हो दूसरा feature है यहां पे auto connect, auto connect मतलब कि अगर समझ लो network fluctuate हो तो auto connect यह feature आपको काफी मदद करेगा connectivity के मामले में तो दोस्तों one plus pad में यहां पे एक चीज मुझे जो अच्छी लगी यहां पे आपको multitasking का option मिल जाता है मेगापिक्सल और 8 मेगापिक्सल का देखने मिल जाता है और जो back rear camera है उसको आपको वहां पे 13 मेगापिक्सल देखने मिल जाता है आप बोल रहे होगा यहां पे आपको इतने सारे features और इतना कुछ configuration देखने मिल रहा है लेकिन pricing क्या है तो pricing अभी तक one plus ने announce नहीं की है Indian market के लिए क्या होने वाली है इसका जो expected price है 30 to 35,000 का होने वाला है but no comments as such कि final यही होगा जबी भी होगा मैं आपको इस वीडियो के description में डाल दूँगा टाइटल में भी आपको देखने मिल जाएगा और आप इसे खरीच सकते हो April 2023 से लेकिन अब यहां पर सबसे बड़ा सवाल उठता है कि क्या आपको यह one plus का जो पैड है लेना चाहिए या नहीं क्योंकि market में और भी बहुत बड़े धूरंदर बैटे हुए Apple iPad जिसकी pricing लगभग उसी के आसपास है या फिर sale में लोगे या फिर Amazon से लोगे तो आपको थोड़ा और अच्छा discount मिल जाता है तो प्राइज और कम हो जाती है तो यहां पर सवाल उठता है क्या हमें one plus pad लेना चाहिए या फिर Apple iPad लेना चाहिए या फिर Mipad 5 लेना चाहिए क्योंकि तीनों की जो प्राइजिंग लगभग सेमी होने आ लिए लेकिन एक इंडियन कंजूमर के लिए कौन सा चीज बेटर है वो यहां पर अब हम compare करके देखते हैं कि क्या चीज आपको मिल रही है किस pad में दोस्तों यहां पर comparison को शुरू करने के पहले एक चीज कहना चाहूंगा अगर आपने डिसाइड किया है इस वीडियो को देखने के बाद कि आपको कौन सा iPad लेना चाहिए तो description मैंने उसके बाइंग लिंक देदी है वहां से आप जाके चेक आउट कर लीजे इस चैनल की काफी मदद होगी अगर आप उस लिंक से purchase कर दो क्योंकि वह सारे के सारे मेरे affiliate links है तो दोस्तों यहां पर अगर तीनों ही पैड को साइड बाइ साइड कंपेर किया है तो सबसे पहला difference होगा यहां पर तीनों ही पैड में साइजेज जो है screen size वह अलग-अलग है जहां पर OnePlus आपको दे रहा है 11.6 का screen size display Apple iPad आपको दे रहा है 10.2 inches का display और M iPad में आपको देखने मिलता है screen size 10.9 inches का display और जो aspect ratio है वह भी अलग-अलग है aspect ratio की बात करें तो OnePlus में आपको aspect ratio देखने मिल जाता है 7-5 का Apple दे रहा है 4-3 का और MI में आपको देखने मिल रहा है 16 by 10 का aspect ratio तो यहां पर screen size के मामले में OnePlus का device है उसकी screen size काफी आपको बड़ी देखने को मिल जाती है दूसरा difference होगा network connectivity को लेके जहां पर OnePlus और MI आपको दे रहे 5G enabled device और Apple iPad में आपको 4G का support देखने मिल जाता है तो future के हिसाब से iPad जो Apple का है वह सही नहीं है और यहां पर compare कर लें इनके hardware configuration को तो जहां पर आपको OnePlus दे रहा है 12 GB का RAM और 128 GB storage Apple आपको दे रहा है 4 GB का RAM और 64 GB का internal storage और बात करें MI में तो MI में आपको 6 GB का RAM और 128 GB का internal storage देखने मिल जाता है और जहां तक बात है तीनों ही tablets में आपको processor कौन से देखने मिलते हैं तो OnePlus में जैसा मैंने आपको पहले ही बताया था कि MediaTekse Dimensity 9000 का processor देखने मिल जाता है और Apple के device में आपको A13 Bionic chip देखने मिल जाती है और पात करें MI में तो MI में आपको Snapdragon Colcom 860 का processor दिया गया है और एक खास difference होगा Touch ID को लेके जहां पे आपको Apple के iPad में Home button पे प्रेस करके आप device को unlock कर सकते हो दूसरी तरह OnePlus और MI में यह feature देखने नहीं मिलता तो modern जमाने के device में यह बहुत ही common हो गया और यह मैं OnePlus से expect कर रहता है कि OnePlus के device में होगा लेकिन unfortunately यह आपको देखने नहीं मिलता OnePlus और MI में जिर्फ और आपको यह Apple के दिवाईस में देखने मिलेगा और एक और इंट्रेस्टिंग difference होगा जहांपे हम लोग बात करते हैं 3.5 mm के jack के बारे में यह सीर्फ और आपको Apple के दिवाईस में देखने मिलता है और पाकी डिवाइस में देखने नहीं मिलता OnePlus और MI वाले नहीं दे रहे, सिर्फ और सिर्फ आपको Apple के iPad में देखने मिलेगा, और जो एक major highlight OnePlus लेका है, मार्केट में 144 Hz दिस्प्ले, और आपको जो Apple iPad है, वहाँ पे एक standard 60 Hz refresh rate देखने मिल जाता है, और बात करें, MI में तो MI में भी आपको 120 Hz refresh rate देखने मिल जाता है, तो यहाँ पर OnePlus के बाच, जो दूसरा device होगा, मेरी लिस्ट में, वो है MI का, जो refresh rate के मामले में, बहुत ही पढ़िया, आपको experience देखने मिलने वाला है, बहुत smooth experience होगा, आप content enjoy करो, या फिर आप छोटा मोटा gaming भी कर रहे हैं, तो उस वक्त आपको refresh rate काफी मदद करते हैं, और एक और खास बात में, यहाँ पर highlight करना चाहूँगा, जो charging का, जो support है, वो आपको OnePlus में देखने मिल जाता है, 67 Watt का Super Wook Charger के थ्रू, और यहाँ पर आपको Apple के iPad में देखने मिलता है, 20 Watt का Type-C Charger, जो I think काफी जादा disappointing है, मतलब काफी time लगता है आपको charge करने के रहे, और बात करे, MI में तो MI में आपको 33 Watt का Super Fast Charging देखने मिल जाता है, तो यहाँ पर OnePlus के device में आपको charging का experience हो का काफी अच्छा देखने को मिल जाएगा, OnePlus आपको दे रहा है, 8 Megapixel का front cam, rear camera आपको मिल रहा है, 13 Megap का front and 13 Megapixel का rear camera और इसी के साथ वहाँ पर आपको dual LED flashlight देखने को मिल जाती है, बात करे, Apple iPad के बारे में तो वहाँ पर आपको front में आपको देखने मिलता है, 8 Megapixel का wide angle camera और rear की बात करे, तो rear में आपको 12 Megapixel का ultra wide camera आपको देखने मिल जाता है, यहाँ पर Megapixel तो हमने compare कर यहाँ पर एक चीज़ जो highlight होती है, वो होता है center stage focus, जो आपको सिर्फ और सिफ Apple के device में देखने मिलने वाला है, क्योंकि वहाँ पर आपको यह feature दिया गया है camera में, जिसका मतलब है कि वीडियो call के तरह में आपको बोलते है जो focus चीज़ अगर आपको highlight करना चाहते हो, या पर आपका जो अगर आप बात करें तो focus आप पर ही रहे, वो आपको इस device में देखने मिलने ला है, जो Apple प्रवाइट कर रहा है, बागी device में आपको यह technology नहीं मिल रही है, तो दोस्तों हम सभी ने देखा क्या differences है इन devices में, और यहाँ पर अगर तीनों ही device के pricing को हम लोग ध बात करें, तो आपको 30-35,000 में अगर यह launch होता है, तो यहाँ पर आपको किस device को लेना चाहिए, आप difference की हिसाब से तो decide करी सकते हो, तो यहाँ पर अगर मेरे recommendation की बात करें, तो इन तीनों ही device के pricing और features को देखने का मुझे ऐसा लगता है, कि आपके need के हिसाब से आपको device को choose करना चाहिए, पहला यहाँ पर जो OnePlus आपको 7-5 का aspect ratio दे रहा है, और जो बाकी configuration उनको देखते वे ऐसा लग रहा है कि अगर आपको कोई भी content enjoy करना है, वीडियो के मामले में, या फिर थोड़ा सा gaming भी करनी है, तो वहाँ पर आपको OnePlus की device आपको काफी help करें, क्योंकि वहा और पढ़ाई से related कुछ काम करना है, तो वहाँ पर 4-3 का जो ratio है काफी बढ़िया, aspect ratio है, जो आपको काफी help करेंगा, और focus करके आप काम कर सकते हो, और अगर आपका budget कम है, तो फिर आप MIK device को ले सकते हो, यहाँ पर pricing कम है, और उसके specification भी अच्छे है, लेकिन कुछ-कुछ differences है, जो मैंने आपको अलड़ी बता दे, तो यह मेरा recommendation होगा, आप अपने need के हिसाब से decide कीजिए, एक कौन सा iPad आपको लेना चाहिए, अगर आपको कोई भी सवाल है, तो लिखिए comment section में, आपके सारे सवालों को जवाब देए, कोशिच करेंगे, इसी के साथ ही साथ, अग में मैं यॉचल लाफव, फो जैँ मेंत говорит कouv धना चाहिए, को जब ह changॉटो सते के साथ, थे हैं गी जाएने चाहिए, आपको अब साथ, लिखे रावस, बसके में लिख रहे हैं?